आज होगा राजनीति शास्त्र यानी कि political science का महासंग्राम, यानी कि रामबाण वीडियो होने वाली है। जो भी हमारे b.a 1st year के 1st semester के छात्र हैं उनके लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपका सब्जेक्ट political science है, आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में है, तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ये वीडियो है। यूट्यूब पर आप पहली बार या फिर आप लोग पहली ऐसी वीडियो देखने जा रहे हैं जिसमें पूरा का पूरा जो आपका मटेरियल है एग्जाम का वो पूरा का पूरा समाहित किया गया है और इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो पिछले सालों में कई बार आ चुके हैं और इस बार जो आपकी परीक्षा में आने वाले उन सभी का मैंने पूरा का पूरा महासंग्राम किया है। तो वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो लगातार परीक्षा में आ रहे हैं और कल परसों जब भी आपकी परीक्षा है उसमें आएंगे। और इस बात को और ध्यान रखेंगे, ऐसी वीडियो आप पूरे यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, कहीं पर नहीं मिलेगी जिसमें सारी चीजें समाहित है। यानी कि आपको कोई अन्य वीडियो इस वीडियो को देखने के बाद कहीं आपको जाने की आवश्यकता नहीं कि ये वीडियो देख लेते, इसमें से आ सकते क्वेश्चन, इसमें से पूरा का पूरा मैंने कॉम्बो पैक बना दिया है और इसी में से सारे क्वेश्चन आए, क्योंकि क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए तैयार किए गए हैं और उसका आंसर भी तैयार किया गया और pdf भी तैयार किया है जो कि आप सभी को मिलने वाला है। लेकिन उससे पहले आपको जानना होगा कि कौन कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो हजारों की संख्या में है, ठीक है, लेकिन कौन कौन से आएंगे परीक्षा में आपके वो हम आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे हमने एक मॉडल पेपर का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर इसी वर्ष का इंक्लूड कर दिया है ताकि आपको पता चल सके कि मॉडल पेपर किस प्रकार का आ रहा है, क्वेश्चन पेपर किस प्रकार का आ रहा है political science का। तो प्रूफ के तौर पे देख सकते हैं फर्स्ट ईयर के 1st semester 2023 और 24 के सेशन का पेपर 24 का ही सब्जेक्ट political science है, प्रश्न पत्र का नाम है Indian national movement and constitution of India, ठीक है। तो चलिए आते हैं हम महासंग्राम Question Answer series पे, ठीक है। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि प्रधान, भारतीय प्रधानमंत्री की शक्तियां बताइए, यानी कि जो प्रधानमंत्री होता है उसके पावर क्या क्या होते हैं। एग्जाम्पल के रूप में हमारे समय श्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हैं तो उनके पास क्या क्या पावर है, ठीक है, वो संविधान में किस हिसाब से उनको पावर दिए गए हैं तो वो हम आपको बताने वाले। और ये क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है और इस बार भी आपकी परीक्षा में आएगा क्योंकि इलेक्शन होने वाला है। तो सिंपल सी बात है कि प्रधानमंत्री के पावर से जुड़े इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाएंगे। जैसे कि प्रधानमंत्री की शक्तियाँ बताइए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कैसे होती है, प्रधानमंत्री के पास क्या-क्या मतलब कि शक्तियां होती है, इसके साथ साथ क्या-क्या वो कर सकता है, ठीक है, इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। सिंपल से इसका उत्तर लिखेंगे, पॉइंट वाइज करके यहाँ पर बताया गया है। नंबर एक पे लिखेंगे भारतीय प्रधानमंत्री की जो शक्तियां हैं, नंबर एक पे मंत्री परिषद का निर्माण करना, यानी कि जो मंत्री होते हैं, ठीक है, उनका जो परिषद होता है उस चीज का निर्माण न्यू डालना, ठीक है, निर्माण करना, ठीक है, ओके। दूसरा है मंत्रियों के विभागों का वितरण एवं परिवर्तन करना। मान लीजिए किसी को भाई प्रधानमंत्री तो मतलब बताते हैं कि भैया आप क्या करिए आप जो है वो बाल विकास और महिला कल्याण वाला डिपार्टमेंट देख लीजिए। किसी को सौंप देंगे कि आप रेलवे का डिपार्टमेंट सौंप देते हैं, किसी को कृषि का डिपार्टमेंट सौंप देते हैं, ठीक है, किसी को परिवहन का डिपार्टमेंट सौंप देते हैं, ठीक है, और किसी को, ठीक है, सौंप देते हैं किसानों के लिए, कृषि के लिए, ठीक है, और किसी मंत्री को सौंप देते हैं कि भैया आप जो सड़क सड़क निर्माण है उस चीज़ के लिए आप हो जाइए। कुछ मंत्री उनको सिलेक्ट कर देते हैं कि भैया आप मैनेजमेंट देखेंगे किस चीज़ का, लाइट वाले का, ठीक है। इसी तरह जो प्रधानमंत्री जी होते हैं, इन मतलब कि अलग-अलग विभागों के जो लोग होते हैं, मंत्री होते हैं, उनको अलग-अलग काम का वितरण अलग-अलग चीज़ों के लिए नियुक्त किए जाते हैं, ठीक है, ओके। और अगर उसमें कोई समस्या है उनको तो उसके लिए वो परिवर्तन भी कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए मेडिकल लाइन के लिए जोड़ देते हैं, ठीक है, कुछ सरकारी नौकरी जो आती है स्टेट लेवल की या फिर ठीक है, उनके लिए ये निर्धारित कर देते हैं, वो चाहे स्टेट लेवल के हो चाहे फिर सेंट्रल कोई जॉब हो, ठीक है। तो इस तरह अलग-अलग जो मंत्री होते हैं उनके अलग-अलग जो विभाग होते हैं उनको वो डिवाइड कर देते हैं कि भैया आप मतलब इस विभाग के मंत्री हैं, आप इस विभाग के मंत्री हैं, आप इस विभाग के, ठीक है, और उनका परिवर्तन भी कर सकते हैं। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे उत्तर, ठीक है। अगला है कि मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करना, यानी कि जो बैठक होती है सभी मंत्रियों को उसकी अध्यक्षता मुखिया यही होते हैं कि, ठीक है। और अगला है कि राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क की कड़ी, ठीक है। और अगला है कि अधिवेशन बुलाने, ठीक है, सत्रावसान, ठीक है, करने की सिफारिश राष्ट्रपति से करना। मान लीजिए कि कोई अधिवेशन किसी चीज़ को बुलाना, अचानक से मीटिंग करने या फिर कुछ बात है, ठीक है, तो उसके लिए ये मतलब पावर होता है। लोकसभा भंग करने की सिफारिश करना, लोकसभा जो होता है उसको भंग अगर करना है तो उसके लिए सिफारिश करना, ये भी पावर होता है प्रधानमंत्री के पास, ठीक है। मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाना, ठीक है, बहुत सारे मंत्रियों को अचानक से कहीं तत्काल मीटिंग होनी है, कुछ बात होनी है, ठीक है, तो उसके लिए मंत्रिपरिषद की बैठक करना, ये सब कुछ प्रमुख कार्य होते हैं प्रधानमंत्री जी के। यहाँ पर बेसिक कार्य बताए गए, हालाँकि और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन आपको इतने ही लिख देना, पूरा नंबर मिलेंगे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए इस क्वेश्चन मतलब वीडियो में वही सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, जो आपके एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। मैं आपको भरोसा दिला रहा हूं, अगर पचहत्तर नंबर का आपका पेपर होता है ये, ठीक है, पचहत्तर नंबर से पचहत्तर नंबर का जो पेपर होगा ना, सत्तर नंबर के जो प्रश्न है वो सिर्फ और सिर्फ इस एकमात्र वीडियो से आने वाले हैं, ठीक है। कितने, किस वीडियो से? सिर्फ इस एकमात्र वीडियो से। पाँच नंबर के क्वेश्चन के बात नहीं कर सकते क्योंकि एक दो क्वेश्चन इधर उधर से हो सकते हैं, लेकिन जो सत्तर नंबर के क्वेश्चन होंगे वो इसी वीडियो से आएंगे। प्रूफ आपको जब पेपर देकर आएंगे तो आपको खुद ही मिल जाएगा। आप लोग के लिए मैंने पूरी चीज़ ओपन कर दी है, Telegram व्हाट्सएप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर नहीं आएगा तो आप लोग pdf और हमें क्वेश्चन में खुद ही मतलब कि क्वेश्चन जो पेपर उसको सेंड कर दीजिएगा, ठीक है, और बोलिएगा कि सर आपने जो बताया वो नहीं आया और हम आपसे नहीं पढ़ेंगे, ऐसा बोल सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर से भरोसा दिला रहा हूँ कि आप लोग खुद ही कहेंगे कि हाँ सर आपने जो बताया वही वही प्रश्न आएंगे। ये बात की मैं उम्मीद पूरी कर रहा हूँ और ये मैं हंड्रेड परसेंट साबित करके भी दिखाऊंगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
आप लोग बोलेंगे कि क्या आप ही पेपर बनाते हैं, क्या आप लिखने जाएँगे? नहीं, मैं लिखने नहीं जाता हूँ, लेकिन मैंने जो एक्सपीरियंस आप लोग, मैंने ठीक है एक्सपीरियंस लिया है, मैंने, मुझे एक्सपीरियंस हुआ है, ठीक है, उसका मैं पूरा का पूरा आप लोगों को शेयर करना है, क्योंकि मैंने ये मतलब कि खुद एक्सपेरिमेंट किया है, मैंने देखा है कि जो जो मैंने प्रश्न बताया वो परीक्षा में आ रहे हैं, उसके बाद हम गारंटी लेते हैं, ठीक है। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे, नहीं आप लोग कहेंगे बकवास करते हैं फालतू की। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के कारण बताइए। तो पहला कारण था क्रिप्स मिशन की असफलता हो गई, दूसरा था जापानी आक्रमण का भय था, ब्रिटिश राज व्यवस्था में भारतीयों का अविश्वास हो गया था, वर्म ठीक है बर्मा में भारतीयों के प्रति अमानवीय व्यवहार करने मतलब व्यवहार किया जाने लगा, ठीक है दुर्व्यवहार किया जाने लगा, पूर्वी बंगाल में आतंक का साया हो गया था, वस्तु और सेवाओं का बढ़ता मूल्य, जैसे कि इस समय करंट में हर चीज़ तो महँगी होती जा रही, ठीक है, तो कुल मिला के वस्तु भी महँगी थी और किस कोई सर्विस है कोई सेवा तो वो भी महँगी हो गई थी। तो ये मुख्य कारण है भारत छोड़ो आंदोलन के, जो कि पॉपुलर क्वेश्चन है। भारत छोड़ो आंदोलन के कारण, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, किसके द्वारा मतलब कि ये आंदोलन चालू किया गया था, ऐसे बहुत तरीके के प्रश्न आएँगे जिनको आपको तैयार करना है, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। ओके, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में आए या ना आए आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, आपको जानना चाहिए कि अगर आप, ठीक है, कि आपके पास क्या क्या अधिकार हैं, यानी कि आप स्वतंत्र भारत के एक नागरिक हैं और आपके पास क्या क्या अधिकार हैं, उनके बारे में आपको जानना तो चाहिए चाहिए ना, तो चलिए जान लीजिए। अनुच्छेद 19 में भारतीय नागरिक को छह स्वतंत्रताएँ दी गई हैं, जिसमें से पहला है कि विचार, अभिव्यक्ति एवं भाषण की स्वतंत्रता। वो किसी भी विषय पर विचार कर सकता है और वो लीगली भाषण भी कर सकता है, यानी कि लेक्चर भी दे सकता है। अगला है कि शांतिपूर्वक सभा करने की स्वतंत्रता, मतलब कोई मीटिंग करनी या फिर कहीं पर मान लीजिए कोई बहुत सारे लोगों का ग्रुप बुला के, ठीक है, उनको कोई लेक्चर देना है, कोई भी बात करनी है, तो उस चीज़ की स्वतंत्रता है। संघ बनाने की भी स्वतंत्रता है, ठीक है। और अगला है कि भारतीय भूभाग में भ्रमण करने की स्वतंत्रता, मतलब कि भारत में या फिर अन्य भी देश, भाई पहले तो भारत आएगा फिर अन्य देश की बात आएगी, तो भारत में किसी भी स्थान पर, ग्रामीण एरिया, शहरी एरिया, ठीक है, नदी के पास, समुद्र के पास, ठीक है, वो चाहे जहाँ भी जा सकता है, वो पूरी तरह स्वतंत्र है, ठीक है। अगला है कि भारत के किसी क्षेत्र में निवास करने की स्वतंत्रता है। मान लीजिए हम उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो हम उत्तर प्रदेश के, मान लीजिए हमको राजस्थान में रहना है तो हम राजस्थान में रह सकते हैं, महाराष्ट्र में रह सकते हैं, ठीक है, बिहार में रह सकते हैं। हमारी जहाँ इच्छा हो उस शहर, उस स्टेट के, उस शहर, किसी भी शहर के, किसी भी गांव शहर में, कहीं पर कस्बे में हम रह सकते हैं, उसकी पूरी स्वतंत्रता है, ठीक है। और अगला जो स्वतंत्रता है वो है कि व्यापार एवं कारोबार की स्वतंत्रता। अगर आप कोई व्यापार करना चाह रहे हैं, जायज़ जो है, ठीक है, वो आप कहीं पर किसी भी स्थान पर कोई भी व्यापार आप लोग कर सकते हैं, कोई भी कारोबार भी कर सकते हैं, इसकी भी स्वतंत्रता है। तो संविधान 19 में इन छह स्वतंत्रताएँ दी गई हैं भारत के प्रत्येक नागरिक को। इस बात को ध्यान रखेंगे, कई बार आ चुका प्रश्न तो ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि भारतीय मंत्रिपरिषद की पाँच प्रमुख विशेषताएँ क्या-क्या क्वालिटियां हैं, इसके बारे में आपको बताना है। तो पहली है क्वालिटियां, मैंने इसलिए आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दिया ताकि भैया क्वालिटी शब्द जो है ना वो आप लोग सभी परिचित होंगे, ठीक है, इसलिए मैंने प्रस्तुत कर दिया। क्या विशेष है भारतीय मंत्रिपरिषद की, क्या विशेषताएं हैं। तो पहला है कि सामूहिक उत्तरदायित्व, मतलब कि सभी लोगों का उत्तरदायित्व होगा किसी बात के लिए, ठीक है। अगला है कि प्रधानमंत्री की सर्वोच्चता, मतलब कि जो प्रधानमंत्री होता है वो सर्वोच्च मुख्य होता है, ठीक है, ये विशेषता है। अगली कि एक दलीय एवं समन्वित सरकार का निर्माण होता है, ये विशेषता है भारतीय मंत्रिपरिषद की। अगले के विभिन्न राज्य क्षेत्रों एवं वर्गों का प्रतिनिधित्व करना, ये विशेषता है भाई, ये चीज़ ये करता है भाई मंत्रिपरिषद। और उप प्रधानमंत्री पद की व्यवस्था यही करता है मंत्रिपरिषद। तो ये कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मंत्रिपरिषद से जुड़े कई सारे प्रश्न आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन शामिल होने जा रहा है आप लोगों के समस्त कि लोकसभा का गठन के बारे में बताइए कैसे होता है। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं, ठीक है, कि लोकसभा, ध्यान सुनेंगे, लोकसभा संसद का लोकप्रिय एवं निम्न सदन है। अनुच्छेद इक्यासी के अनुसार लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है, जिसमें 530 सदस्य राज्यों से 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से होंगे। दो सदस्यों को राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय से मनोनीत करेगा, लेकिन वर्तमान समय में लोकसभा की सदस्य संख्या 545 ही है, ठीक है, कितनी है? 545 ही है वर्तमान में, ठीक है, जिसमें से 543 जनता द्वारा निर्वाचित होते हैं, मतलब कि 543 का जो सिलेक्शन है वो हमारी भारतीय जनता, जो आम जनता हम आप होते हैं वो करते हैं। बाकी जो दो हो गए उनका जो, अ, सिलेक्शन है या फिर उनका जो निर्वाचित करता है वो कौन करता है, मनोनीत करता है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो इन 543 निर्वाचित सदस्यों में से 530 राज्यों द्वारा और 13 सदस्य जो होते हैं वो कुछ हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनकी जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार होता है किसी भी लोकसभा का गठन, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कि गठन कैसे होता है, बेसिक सा परिचय, बहुत ही सिंपल भाषा में, कोई भी आपको ऐसा नहीं बताएगा शायद ही, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि मंत्रिपरिषद के निर्माण में किन बातों का ध्यान दिया जाता है। तो ध्यान से सुन लीजिए, प्रधानमंत्री या फिर मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का निर्माण कर, करते समय कुछ प्रमुख बातें हैं जो कि आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हैं, इनको ध्यान रखना। पहला तो है विश्वास पात्र को स्थान देना, दूसरा है गठबंधन में शामिल दलों को स्थान देना, तीसरा है क्षेत्रीयता है, जाति है, धर्म है, योग्य व्यक्ति के स्थान है, ठीक है, योग्य जो काबिल हो, ठीक है, उस व्यक्ति के स्थान है, प्रभावशाली को स्थान है। तो ये कुछ प्रमुख बातें हैं जिनको ध्यान रखना होता है, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है।
और हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कभी कदार फंस जरूर जाता है, तो आपके ऊपर है, आप पर सिंपल सा उत्तर है तो आप लोग इतना तैयारी कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग से जुड़ा आपकी परीक्षा में लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय में पूछा जाएगा। अगर लघु उत्तरीय में आ गया तो आठ नंबर पक्के हैं, अगर दीर्घ उत्तरीय में आ गया तो आपको करीब करीब दस नंबर बारह नंबर पक्के हो जाते हैं, ठीक है। और गारंटी एक प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है, और हंड्रेड परसेंट फंसेगा, एक सौ एक परसेंट मैं गारंटी दे रहा हूँ, फंसेगा फंसेगा, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखना है कि संविधान के अनुच्छेद जो है वो कौन सा, तीन सौ चौबीस में एक निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। निर्वाचन आयोग आप लोग समझते हैं, निर्वाचन आयोग का मतलब यही जो आपका इलेक्शन उलेक्शन जो कराते हैं, ठीक है, यानी कि जो वोटिंग वोटिंग वाला सब इलेक्शन जो समय समय पे होते हैं, ठीक है, ये ही कराता है, निर्वाचन आयोग कराता है, ठीक है, जिसका कार्य निर्वाचन संबंधी होता है। इसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा दो अन्य आयुक्त होते हैं। सभी विषयों पर निर्णय बहुमत से लिया जाता है। निर्वाचन आयोग द्वारा निम्न कार्य किया जाता है। तो चलिए जानते हैं कि भैया निर्वाचन जो आयुक्त होता है उसके क्या-क्या कार्य होते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त के, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, या फिर निर्वाचन आयोग के क्या-क्या कार्य होते हैं उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। पहला कि निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण करना, कि कहाँ कहाँ पर इलेक्शन होना है, कहाँ कहाँ पर चुनाव होना, उनका निर्धारण करना। उसके बाद मतदाता यानी कि जो हम लोग वोटर होते हैं, आप भी वोट डालते होंगे, हम भी डालते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग जो वोट डालते हैं उनकी जो है लिस्टिंग तैयार करना कि भैया कौन कौन सा, कौन कौन से लोग हैं जो वोट देंगे, ठीक है, वो मतदाता सूची, ठीक है, उसको तैयार करना। और अगला है कि राजनीतिक दलों को मान्यता देना, यानी कि जो बहुत सारी जो पार्टियां होती हैं उनका मान्यता देने का काम भी किसका होता है, निर्वाचन आयोग का ही होता है, ठीक है। और राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह आमेड, ठीक है, आ, ठीक है, आवंटित करना, यानी कि ए, उनको आ, एक चुनाव चिन्ह, ठीक है, देना, या आप लोग कह सकते हैं कि उनका थंब लगाना, ठीक है, आवंटित करना, ठीक है, यानी कि उनको चुनाव चिन्ह देना और ठीक है, चुनाव दलों का चुनाव चिन्ह आवंटित करना, मतलब कि उनको देना, ठीक है। अगला, दलों की मान्यता समाप्त करना। मान लीजिए कि अगर वो लीगली है तो ठीक है, अगर चुनाव आयोग को लगता है कि भैया गलत है तो दल जो होता है उसकी मान्यता वो रद्द भी कर सकता है, समाप्त भी कर सकता है, ठीक है। अगला कि राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्ह को जब्त करना। निर्वाचन आयोग जो होता है ये किसी भी दल का, ठीक है, चुनाव जो चिन्ह होता है वो जब्त कर सकता है, ठीक है, इसके पास पावर होती है। अगला है कि दलों के लिए आचार संहिता लागू करना, मतलब कि आप लोगों को मालूम है कि जब इलेक्शन होने वाला रहता है तो उसके पहले ही पैंतालीस दिन पहले, ठीक है, कहीं कहीं पर अलग अलग सिस्टम है, उससे पहले सारे कार्यकाज जितने भी होती है सरकारी वो बंद कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो इसमें किसी भी प्रकार का सरकारी कार्य काम मतलब कि काम काज नहीं होता है, ठीक है। और चुनाव प्रचार के लिए नियम बनाना, क्योंकि भाई प्रचार के लिए क्या होता है, सिस्टम बनाएँगे कि आप लोग इलेक्शन से पंद्रह दिन पहले, दस दिन पहले ही तक अपना प्रचार प्रसार कर सकते हैं। उस दिन चुनाव के दिन या एक दो दिन पहले आप किसी भी प्रकार का प्रचार नहीं कर सकते। तो इन सभी के कुछ नियम कानून होते हैं जो जिसको चुनाव आयोग ही बनाता है, ठीक है। कुछ प्रमुख कार्य हैं जिनको आपको ध्यान रखना, पॉपुलर क्वेश्चन है, आएगा पक्का, तय है, श्योर है, ठीक है।
प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति के बारे में बताइए, ठीक है। तो इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में व्यापार करने आई थी, ठीक है, ध्यान सुनेंगे, इंग्लैंड की जो एक कंपनी जिसका नाम है ईस्ट इंडिया कंपनी, जो कि भारत में बिजनेस करने आई थी भारत में, ठीक है, उसने धीरे धीरे संपूर्ण भारत पर कब्जा कर लिया। आया तो बिजनेस करने के लिए, लेकिन वो पूरे भारत पर कब्जा कर लिया। एक लोग आपने कहावत सुना होगा, अगर किसी को बैठने की जगह दे दिया जाए तो वो लेट जाता है, ठीक है, वो लेटने की जगह ले लेता है। तो इसलिए उसी तरह ये मतलब कि मतलब है इसका कि उसको व्यापार करने के लिए आया था, व्यापार करने के साथ साथ उसने पूरे संपूर्ण भारत पर कब्जा कर लिया और अंग्रेज सरकार इसी के माध्यम से भारत में शासन करने लगे, ठीक है। मतलब कि धीरे धीरे उनको बिजनेस करने के लिए ऑप्शन दिया गया तो वो पूरी तरह उसमें शासन मतलब कब्जा कर लिया, और कब्जा करने के बाद उस पर शासन जताने लगे कि भैया हम ही मालिक हैं और जो कहेंगे वही करना पड़ेगा, ठीक है। तो वही वाली बात हो गई कि किसी को बैठने की जगह दे दो तो वो लेटने की जगह बना लेता है। और सन 1818 तक अंग्रेजों का शासन भारत में पूरी तरह से स्थापित हो गया, यानी कि पूरी तरह से कब्जा कर लिया था 1818 ईस्वी तक, ठीक है। और धीरे धीरे कुछ ऐसी भावनाएं भारतीयों ने, ठीक है, पनपी, ठीक है, पनपी, जिससे राष्ट्रीयता की भावना जगी। मतलब कि कुछ भारतीयों ने भैया कहा कि ये क्या हो रहा है हमारे देश में, पूरी तरह तो विदेश लोग क्या आके वो कब्जा कर लिए और पूरी हुकूमत दिखा रहे हैं, ठीक है, और शासन भी कर रहे हैं, ठीक है, तो मनमानी कर रहे हैं। तो कुछ उसमें से भारतीय में क्या ऊर्जा आई, मतलब कुछ ऐसी भावनाएं पनपी जिससे राष्ट्रीयता की भावना जगी और वह प्रबल हो गई। इसके परिणाम स्वरूप अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की चिंगारी फूट पड़ी। भले ही यह आंदोलन असफल रहा, यानी कि बहुत सारे आंदोलन किए गए, लेकिन पहला जो आंदोलन रहा वो असफल रहा, लेकिन भारतीयों में राष्ट्रभक्त की भावना जागने में इसे ही प्रथम आधार स्तंभ माना जाता है। मतलब कि जो ये आंदोलन चला गया प्रथम, इसी से ही, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो शुरू में चलाया गया, इसी से ही इंसान के अंदर एक तरीके से, ठीक है, मतलब कि देश के प्रति भावना जगी, ठीक है, कि भैया हम देश के हैं और हम देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद, इसके बाद भारतीयों के असहयोग, ठीक है, भारतीयों के सहयोग से, ठीक है, भारतीयों के सहयोग से सन अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई। भारतीय कांग्रेस संघर्ष करके अंग्रेजों से अपने अधिकारों की मांग करने लगी, जिसके कारण मजबूरन अंग्रेज सरकार भारतीयों को सुविधाएं देने के लिए विवश हो गई। यानी कि भैया सुविधाएं देनी चाहिए, फैसिलिटी देनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि भैया आपने कब्जा कर लिया तो क्या हमको मार डालेंगे या फिर हमें सुविधा नहीं देंगे, फिर हमें, ठीक है, सामान नहीं देंगे, हमें वस्तु नहीं देंगे, ठीक है। तो उन्होंने किसी न किसी तरह कुछ व्यवस्थाएं की, सुविधाएं देने के लिए उन्होंने विवश किया, ठीक है। किसने किसने विवश किया? जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो ये बनाया गया था, ठीक है, उसी ने विवश किया। तब कुछ आ, मतलब कि जो हमारे देश के लोग थे उनको थोड़ा मतलब कि रिलैक्स फील हुआ, ठीक है। लेकिन तब भी भाई अंग्रेज शासन था, तो अंग्रेज शासन है तो भैया आप लोग किसी के किसी के अंडर में रह रहे हैं तो भैया समस्या तो है ही, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे। इसी प्रकार भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति हुई धीरे धीरे करके और परिचय लिखेंगे। अगला प्रश्न बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, असहयोग आंदोलन भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है।
इसका उत्तर लिखेंगे कि सन 1919 में तीन ऐसी घटनाएँ घटित हुई जिसने महात्मा गांधी को आंदोलन प्रारंभ करने के लिए विवश कर दिया। ये घटनाएँ जलियांवाला बाग था, दूसरा ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड था, तीसरा रोलट एक्ट था और तीसरा जो खिलाफत आंदोलन। इन्हीं घटनाओं के कारण मजबूर होकर हमारे जो महात्मा गांधी जी ने, ठीक है, कहा कि हम अंग्रेज हुकूमत को सहयोग, जो सहयोग है नहीं करेंगे, अर्थात असहयोग की नीति अपनाएँगे। दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव पारित हुआ कि अंग्रेजों का सहयोग नहीं किया जाएगा, ठीक है। यह आंदोलन काफ़ी सफल रहा, मतलब कि उसमें ये कहा गया कि भैया हम अंग्रेजों के शासन में नहीं रहेंगे, हम अंग्रेजों के जो रीति रीति नीति है उनको हम नहीं अपनाएँगे, ठीक है। और फिर वहीं से ये आंदोलन की शुरुआत हुई, ओके। उसके बाद आंदोलन कहाँ काफ़ी हद तक सफल रहा है, लेकिन जब आंदोलन अपने चरम पर था तभी चौरी चौरा कांड हो गया। आंदोलन के हिंसात्मक होने के कारण गांधी जी द्वारा इसे स्थगित यानी कि रोकना पड़ा, ठीक है, रोकने का निर्णय लिया गया। महात्मा गांधी शांत के पुजारी थे, वे सभी आंदोलन को अहिंसा के रूप में देखना चाहते थे, ना कि हिंसा के रूप में, मतलब कि साफ सुथरा, ठीक है, किसी को ना हत्या करो ना किसी की, मतलब कि एक हिंस, एक बोलते नहीं कि एक साधारण तरीके से। तो इस प्रकार आप लिखेंगे असहयोग आंदोलन के बारे में, ठीक है, बेसिक सा परिचय, बाकी और लॉन्ग में अभी हम आपको बताएँगे उसका भी उत्तर, ठीक है, थोड़ा डिटेल में आप लोग और अच्छे से लिख पाएँगे, ठीक है, डिटेल में, जैसे लघु उत्तरीय में आया, दीर्घ उत्तरीय में आया तो आप लोग लॉन्ग में लिखेंगे, ठीक है। संविधान सभा का गठन, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कभी कदार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, ध्यान दे लीजिएगा आप सभी, ओके। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होने की योग्यता, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। सर्वोच्च न्यायालय का मतलब आप लोग समझ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, ठीक है, न्यायाधीश होती हैं, अगर आपको वो बनना है न्यायाधीश जज, तो उसके लिए आपको क्या योग्यताएं होनी चाहिए वो आपको बताना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान से सुन लीजिए। पहले नंबर पे तो भारत का नागरिक होना चाहिए, वह किसी या ठीक है, वह किसी या कई उच्च न्यायालयों में कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो, मतलब कि कम से कम वो उच्च न्यायालय में, ठीक है, न्यायाधीश किसी भी उच्च न्यायालय में वो जज रहा हो, या फिर एक या कई उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक अधिवक्ता यानी कि वकील रहा हो, ठीक है, और उसकी जो उम्र है वो पैंसठ वर्ष से कम, ध्यान सुनेंगे, उसकी आयु पैंसठ वर्ष से कम हो, ठीक है, पैंसठ वर्ष से कम हो। अगला मतलब कि अगली जो क्वालिटी है, जो अगली जो मतलब कि योग्यता होनी चाहिए वो होनी चाहिए कि राष्ट्रपति की दृष्टि में कानून का ज्ञाता हो। मतलब कि ये रहे कि आपको कानून के बारे में ही पता ही नहीं कि कहाँ पर कौन सी धारा लगेगी, किसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, ठीक है, तो वो कुल मिला के कानून का ज्ञाता नॉलेजदार इंसान होना चाहिए। तो ये होते हैं कुछ आपको ध्यान रखना सर्वोच्च न्यायालय की कुछ योग्यताएं, जिनको इंग्लिश में बोलते हैं एलिजिबिलिटी, ठीक है, ओके। चलिए अब देखते हैं अगला पॉपुलर क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय। अब नया सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यताएं जानी। अब सर्वोच्च न्यायालय जो होता है उसके पास पावर क्या क्या होती है उसके बारे में जानते हैं, ठीक है, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है। तो पहला जो पावर है वो है कि प्रारंभिक क्षेत्र क्षेत्राधिकार, ठीक है। दूसरा होता है अपीलीय क्षेत्राधिकार, ठीक है। तीसरा होता है परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार, और चौथा है अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण, न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति, मौलिक अधिकारों का रक्षक, न्यायिक, ठीक है, पुनः, ठीक है, पुनरीक्षण होना चाहिए, अभिलेख न्यायालय, यानी कि ये कुछ प्रमुख शक्तियां हैं जो सर्वोच्च न्यायालय के पास होती है, जिनको आपको ध्यान रखना है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय उपराष्ट्रपति किन परिस्थितियों में सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेता है? मतलब कि राष्ट्रपति ऐसा कौन सा समय आ जाता है, कौन सी परिस्थिति आ जाती है जब सर्वोच्च न्यायालय से सलाह यानी कि परामर्श एडवाइस लेनी पड़ती है, किसको? भारतीय राष्ट्रपति को, ठीक है। तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। भारतीय संविधान की विशेषताएं और भारतीय संविधान से जुड़े कई सारे प्रश्न आएंगे। पहले तो आपको भारतीय संविधान के बारे में तैयार कर लेना, फिर भारतीय संविधान की कुछ विशेषताएं, ठीक है, ये सब आपको बेसिक क्वेश्चन तैयार कर लेना भारतीय संविधान से जुड़े, जो कि आपको हमेशा देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न कह रहा है कि भैया देखिए कुछ विशेषताएं नंबर एक पे है कि लिखित एवं निर्मित संविधान। भाई भारतीय संविधान जो है उसमें कुछ विशेषताएं, पहला तो लिखित है और साथ साथ में उसका निर्माण भी किया गया, मतलब संविधान है वो लिखित है, उसका निर्माण भी पूरी तरह किया गया, निर्मित है। संघात्मक शासन है देश में, ठीक है, ठीक है, संवादात्मक शासन भी है, विश्व का सबसे व्यापक और लोकतंत्र देश है, ठीक है, विश्व का सबसे व्यापक संविधान हमारे भारत देश का है, ठीक है। और अगला है कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, ठीक है, हमारे भारतीय संविधान की विशेषता। अगला कि मौलिक अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व की व्यवस्था की गई है, यानी जो आम जनता होती है उसके जो मौलिक अधिकार होते हैं, मौलिक मौलिक कर्तव्य होते हैं, उन सभी की विशेषता इसमें बताई गई है, ठीक है। ये कुछ विशेषता है भारतीय संविधान की। और धर्मनिरपेक्ष राज्य है, धर्मनिरपेक्ष राज्य है क्योंकि भैया इसमें कोई एक पार्टिकुलर धर्म के लिए कोई कार्य नहीं किया जाता, सभी लोग बराबर हैं। इसके बारे में धर्मनिरपेक्ष से जुड़ा क्वेश्चन आएगा जो कि अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ पॉपुलर चीज़ें हैं, विशेषताएं हैं भारतीय संविधान की, जिसको आपको ध्यान रखना, वैसे भी आपको जानना भी चाहिए, ठीक है, अगर आप भारत में रहते हैं तो, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में वर्णित जो मौलिक अधिकार हैं नागरिक के, वो आपको लिखना है। तो ध्यान से सुनेंगे, भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद चौदह से पैंतीस तक नागरिकों को छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं, आप सभी को अच्छे से मालूम है। पहला तो समानता के अधिकार, मतलब समान व्यवहार करना चाहिए। स्वतंत्रता का अधिकार, कहीं भी लीगली आ जा सकता, कुछ भी कर सकता है। शोषण के विरुद्ध, जो शोषण होते हैं उसके विरुद्ध अधिकार है कि भैया आप लोग ये ना करिए, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, वो चाहे तो किसी भी धर्म को छोड़ सकता है, किसी भी धर्म को अपना सकता है, इसकी भी स्वतंत्रता है। किसी भी शिक्षा को ग्रहण कर सकता है, चाहे वो आठवीं में पढ़े, चाहे बीए करे, चाहे वो मैथ पढ़े, चाहे इंग्लिश पढ़े, उसकी इच्छा कहीं पर जाके कुछ भी शिक्षा ग्रहण कर सकता है, कोई भी कल्चर को वो अपना सकता है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी है, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख मौलिक अधिकार हैं हर एक प्रत्येक नागरिक के जो देश में रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये प्रश्न कई बार आएगा, ठीक है। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य ये दोनों हमेशा आते हैं, ठीक है, और इस बार भी आएंगे पक्का है, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए, मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नीति निर्देशक तत्व और मौलिक अधिकार में अंतर बताइए, ठीक है। तो नीति निर्देशक जो तत्व होते हैं ये न्याय योग्य नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार जो होते हैं ये न्याय योग्य होते हैं। अगला जो अंतर, मूल अधिकार, ठीक है, नकारात्मक है, जबकि नीति निर्देशक तत्व जो है वो सकारात्मक है, यानी कि ये निगेटिव पॉजिटिव है। मूल अधिकार, ठीक है, मूल अधिकार का आधार राजनीतिक समानता है, जबकि नीति निर्देशक तत्व का आधार आर्थिक समानता की स्थापना करना है। ये क्वेश्चन कभी कदार आता है, तो आप चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन भैया प्रस्तुत है कि भारतीय संघात्मक व्यवस्था के प्रमुख लक्षण, ये भी हमेशा नहीं आता, लेकिन भारतीय संघात्मक व्यवस्था से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो कुछ प्रमुख लक्षण जिनको आपको पढ़ लेना, सिंपल सा क्वेश्चन है और उत्तर भी सिंपल सा है, ठीक है। क्रिप्स मिशन ये अभी इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन में क्वेश्चन पूछा गया था, अभी जल्दी, ठीक है, अभी कुछ यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं हो चुकी है, उसमें क्वेश्चन आया था। क्रिप्स मिशन भारत क्यों आया, उसके कारण बताइए। पहला तो भारत को जापान से खतरा, दूसरा है ब्रिटेन पर मित्र राष्ट्रों का दबाव, तीसरा ब्रिटिश जनता पक्षधर और ब्रिटिश जनता भारतीय पक्षधर, और चौथा है आज़ाद हिंद फौज से खतरा। ये कुछ प्रमुख, ठीक है, कारण है जिनकी वजह से क्रिप्स जो मिशन है वो भारत आया था, ठीक है, याद रखेंगे। क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है आपके, ये मैंने तो देखा होगा आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं क्लास से क्वेश्चन चलता आ रहा है और लगातार परीक्षा में पूछा भी जाता है कि चौरी चौरा जो कांड है इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन शांतिपूर्वक चलाने का निश्चय किया गया था, ठीक है। गांधी जी ने अंग्रेजों को कर ना देने के लिए एक आंदोलन चलाने के लिए ब्रिटिश सरकार को एक सप्ताह का समय दिया। समय पूरा होने के पूर्व ही 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिला के चौरी चौरा नामक स्थान पर कांग्रेस द्वारा एक जुलूस निकाला जा रहा था। पुलिस ने जुलूस रोकने का प्रयास किया था, ठीक है, यानी कि वो एक तरीके से बोल सकते हैं कि ए, कोई आंदोलन या फिर किसी चीज़ को जला के या फिर किसी चीज़ को, ठीक है, ए, मांग, जैसे कि लोग, कई लोग मतलब जानते नहीं कि दस पंद्रह लोग, बीस पच्चीस लोग किसी चीज़ की डिमांड करने लगते हैं, आंदोलन करने लगते हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को वो चीज़ किया जा रहा था, ठीक है। तो जुलूस निकाला जा रहा था कई लोगों के मतलब कि सहयोग से, कई लोगों के ग्रुप के साथ, ठीक है, पचास साठ लोगों के साथ या फिर जितने भी लोग रहे हों, ठीक है। और पुलिस ने इस जुलूस को रोकने का प्रयास किया कि भैया मत करिए, ठीक है, और जिससे जनता और पुलिस में मुठभेड़ हो गई, यानी कि भैया जब रोकने लगे तो जनता रुकी नहीं, ठीक है, तो दोनों आपस में लड़ाई हो गई, मुठभेड़ हो गई, ठीक है, और पुलिस भागकर थाने में छिप गई, यानी कि भैया जब जनता ज़्यादा थी पुलिस कम थी, तो उसमें क्या हुआ कि जनता जो है वो पुलिसों पर भारी पड़ गई। तो जब भारी पड़ गई तो पुलिस लोगों ने क्या किया भैया कि वो अपनी जान बचाने के लिए थाने में चिपके और इसके बाद उत्तेजित भीड़ ने थाने को घेर कर उसमें आग लगा दी। मतलब कि इतना ज़्यादा वो परेशान हो गए थे, इतने ज़्यादा मतलब कि बौखलिया गए थे जिसको बोलते हैं, उत्तेजित हो गए थे और जो जनता थी उन्होंने थाने को घेर कर उसमें आग लगा दी, जिसमें थाने के सभी लोग जलकर राख हो गए। मतलब जितने भी पुलिसकर्मी थे और जो भी अन्य लोग भी छिपे थे वो भी सब जलकर राख हो गए। इसके बाद 11 फरवरी 1922 को कांग्रेस कार्य समिति ने आंदोलन के हिंसक हो जाने के कारण इसे स्थगित करने का निर्णय लिया, जिसको हम चौरी चौरा कांड के नाम पे जानते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। पूना समझौता, चौरी चौरा कांड, ये सब पॉपुलर क्वेश्चन है, ये रिपीट होते ही होते हैं एग्जाम में। ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए। भारत में उग्रवादी आंदोलन कभी कभार आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में नरम दल, गरम दल, इन दोनों के बारे में पढ़ लेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ओके। भारत छोड़ो आंदोलन का महत्व बताइए, ये कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है। आज अगला प्रश्न है कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने की योग्यता। अभी ने आप, अभी तक आपने देखा था कि जो सुप्रीम कोर्ट होता है यानी कि सर्वोच्च न्यायालय होता है, उसमें जज बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। अब यहाँ पर क्वेश्चन की हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय के जज बनने के लिए क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए, तो ध्यान से सुन लीजिए। ठीक है, अनुच्छेद 217 में ये बताया गया कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत के राज्य क्षेत्र में कम से कम 10 वर्ष तक न्यायिक पद पर कार्यरत रहा हो, अथवा किसी उच्च न्यायालय या एक से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम 10 वर्षों तक अधिवक्ता यानी कि एडवोकेट रहा हो, और उसकी उम्र जो है बासठ वर्ष से कम हो। ठीक है, कितने से उम्र हो? बासठ वर्ष से कम हो। ठीक है, ये कुछ बेसिक एलिजिबिलिटी यानी कि योग्यता है जिसको आपको ध्यान में रखते हुए एग्जाम में प्रश्न का उत्तर देना है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विधानसभा और विधान परिषद में संबंध, ये कई बार आ चुका है, तो इस पर आपको जरूर फोकस करना है। उत्तर सिंपल भाषा में आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, समय है ज़्यादा नहीं इसलिए हम इसको एक्सप्लेन ज़्यादा नहीं करेंगे, आपको ये pdf हम दे देंगे तो आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियाँ, ये भी महत्वपूर्ण है, राज्यपाल से जुड़ा भी एक क्वेश्चन आएगा। ठीक है, तो कुछ शक्तियाँ हैं जो कि आप लोगों की समक्ष दिव्यवत है, पढ़ लीजिएगा, ये सब शक्तियाँ हैं किसी भी राज्यपाल की, जो को पढ़ लेना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ठीक है, और इन दोनों में अंतर आपने मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक में जाना ही था। ठीक है, और अगला महत्वपूर्ण जो प्रश्न है, ठीक है, राज्यसभा और लोकसभा से जुड़ा क्वेश्चन आएगा। लोकसभा तथा ठीक है, राज्यसभा की तुलना में क्या विशेष अधिकार किसको प्राप्त है उसके बारे में लिखना है, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या संसद संविधान के उद्देश्य का वे सब, सब, संशोधन कर सकती है, मतलब उसमें कुछ बदलाव कर सकती है। हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता, तो आपकी इच्छा तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है। ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहते हैं, क्या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? तो बिल्कुल भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। ठीक है, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि जिस राज्य का अपना कोई धर्म ना हो, उसके लिए सभी धर्म समान हो, किसी भी धर्म के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए, उसे धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। जैसे कि अपना देश, हमारा जो देश है वो धर्मनिरपेक्ष राज्य है। ठीक है, धर्मनिरपेक्ष क्यों रहा है? क्योंकि इसमें हम जैसे कि जो कोई भी योजना आती है वो चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, सभी के लिए आती है, ठीक है। कोई भी योजना हो उसमें कोई धर्म के लिए हिंदू मुस्लिम में कोई ये भेदभाव नहीं कि ये धर्म का है तो इस इंसान को ये योजना मत दीजिए, ये स्कीम मत दीजिए, ये सुविधा मत दीजिए, या फिर उसको उस शहर में, गाँव में या फिर घर में रहने का कोई अधिकार नहीं। तो सभी के लिए बराबर अधिकार हैं, ठीक है। और धर्म को लेकर कोई भी भेदभाव नहीं है, उसके लिए समान धर्म, जो सभी धर्म है वो समान है गवर्नमेंट के नज़र में या फिर हमारे जो संविधान है उसके नज़रिए से, ओके। किसी भी धर्म के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, मतलब कि आप लोग समझ गए होंगे कोई भेदभाव नहीं, ठीक है। और उसे ही हम धर्मनिरपेक्ष राज्य कह देंगे, ठीक है। और भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है क्योंकि भारत सरकार का कोई धर्म नहीं है, मतलब कि जो सरकार है उसका कोई धर्म नहीं है, ठीक है। यह सभी धर्मों को समान आदर, रिस्पेक्ट, सम्मान, सभी बराबर स्कीम, सुविधाएं जो भी आती हैं वो दी जाती हैं। धर्म के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। भारत में संविधान लागू होने के समय से ही धर्मनिरपेक्षता को स्वीकार किया गया, लेकिन 1976 में बयालीसवां संशोधन जो किया गया उसमें पंथ निरपेक्ष शब्द को, देखिए पंथ निरपेक्ष ये भी आपको परीक्षा में कई बार आ चुका, पंथ निर-, पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष ये दोनों मेन क्वेश्चन है, इनको ध्यान रखना है, ठीक है। शब्द को संविधान की उद्देशिका में शामिल करके धर्मनिरपेक्षता की पुष्टि कर दी गई। कोई भी भारतीय नागरिक अब अपनी, कोई भी जो भारत का नागरिक है वो अपनी इच्छानुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है, किसी भी धर्म का परित्याग कर सकता है, किसी विशेष धर्म का पालन कर, करने के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। किसी के लिए ज़बरदस्ती के नहीं आप इस धर्म को स्वीकारिए, ये नहीं किया जाएगा, बल्कि अगर उसकी इच्छा है तो किसी भी धर्म को परिवर्तन कर सकता है, ठीक है, और वो किसी भी धर्म में शामिल भी हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षण ये भी कई बार आ चुका है, तो इस भी आपको फोकस करना है, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन, संविधान की प्रस्तावना में क्या कहा गया, कभी कभी आता है, ठीक है। और प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में आपको मतलब शक्तिशाली होने के कारण मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है भी, शक्तियाँ और शक्तिशाली होने के कारण दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और इसके अलावा एक और pdf है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए। इसके अलावा हमारे पास एक और भी pdf है जिसको अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो भी कि इस pdf में मतलब कि ये हमने और भी तैयार किया pdf, जिसमें भारतीय राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति होता है इसकी निर्वाचन प्रक्रिया कैसी होती है उसके बारे में क्वेश्चन है, ठीक है। और भारतीय चुनाव सुधार पर एक निबंध लिखिए, ऐसा प्रश्न आ सकता है परीक्षा में, ठीक है। लोकसभा एक स्पीकर यानी जो अध्यक्ष होता है उसके कार्य शक्तियों के बारे में, ठीक है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। और 1935 को भारत शासन अधिनियम की मुख्य विशेषताएं, ये आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। तो जो जो मैंने अभी तक आपको प्रश्न बताए हैं कि ये आपको जरूर तैयार करना है, तो उनको जरूर तैयार करके जाइएगा। बाकी अन्य क्वेश्चन आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये एक और pdf है, इसमें भी दिए गए क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है। इन दोनों pdf को हम Telegram व्हाट्सएप पे अटैच कर देंगे, ठीक है। तो इन्हीं प्रश्नों का उत्तर, भाई क्वेश्चन भी है उत्तर भी है, कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं, तो तैयार कर लीजिएगा, आपको पूरी सफलता मिल जाएगी। टेली व्हाट्सएप पे जो छात्र में मैसेज करेंगे उनको हम दोनों pdf दे देंगे, आप तैयारी कर लीजिएगा। जय हिंद।